Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of News Simplified. तो आज के video में हम बात करेंगे China-Bhutan Border Issue से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातों को और साथ ही साथ समझेंगे why is India keeping an eye. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर China-Bhutan Border Issue न्यूज में क्यों है। देखिए Recently चाइना एंड भूटान के जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं उससे रिलेटेड एक न्यूज आई है जिसमें कहा गया है कि दोनों ही नेशन जो अपने डिस्प्यूट है उसे सॉल्व करने के लिए जो उनका Three-step Roadmap MOU है उसे आगे बढ़ाने पर एग्री हो गए हैं। और इसके लिए एक मीटिंग की गई है। जो ये मीटिंग हुई थी साउथ वेस्टर्न चाइना की सिटी है Kunming, यहाँ पर ये मीटिंग हुई है और ये मीटिंग हुई थी टेन टू थर्टीन जनवरी के बीच में। तो ये जो डिस्प्यूट्स हैं, ऐसा नहीं कि जो चाइना है उसका डिस्प्यूट सिर्फ इंडिया के साथ ही, जैसा कि अभी आपको लग सकता है कि जो चाइना उसका सिर्फ बॉर्डर डिस्प्यूट इंडिया के साथ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर अकॉर्डिंग टू चाइना हम बात करते हैं तो चाइना का जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स है अराउंड आप समझिए फोर्टीन नेशन के साथ है, जिसमें से चाइना ने कहा है कि ट्वेल्व नेशन के साथ उसके जो डिस्प्यूट्स हैं बॉर्डर डिस्प्यूट उसे सॉल्व किया गया है और दो नेशन बचे हुए हैं, एक तो है इंडिया और दूसरा है ये भूटान, जहाँ से इनके जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं उसे फाइनलाइज नहीं किया गया है। मीन्स अभी भी डिस्प्यूट बना हुआ है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है समझना कि आखिर ये जो चाइना और भूटान के बीच में जो डिस्प्यूट्स हैं किस एरिया को लेकर डिस्प्यूट्स हैं और ये जो एमओयू साइन हो रहा है उन दोनों के बीच में वो क्या है। और साथ ही साथ ये भी समझना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि आखिर इंडिया के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जैसा कि हम बात कर रहे हैं कि इंडिया को इस पर नज़र बनाए रखना ज़रूरी है, तो इंडिया को इस पर नज़र बनाए रखना क्यों ज़रूरी है उसको समझना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले जरा हम ये समझ लेते हैं कि आखिर ये जो चाइना और भूटान के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं वो किन किन एरिया को लेकर हैं और इससे रिलेटेड क्या एमओयू किया जा रहा है। देखिए अगर बात करते हैं क्या क्या डिस्प्यूट्स हैं तो उसे इस मैप के थ्रू समझते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए क्या है, ये चाइना और भूटान के बीच में जो डिस्प्यूट्स हैं यहाँ चार जगहों पे बेसिकली हैं। फर्स्ट है ये डोकलाम। डोकलाम ऑल we know कि यहाँ पर जो वेस्टर्न साइड है भूटान का, ये रहा इंडिया, आप देख सकते हैं इंडिया का ये रहा मैप, यहाँ पर इंडिया है, ये रहा भूटान। और इसके बाद जो ये वाला एरिया हम देख रहे हैं ये चाइना का एरिया है, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पर इंडिया वाला पार्ट है ये। तो ऐसे में ये चाइना और जो भूटान के बॉर्डर लग रहा है, यहाँ जो वेस्टर्न पार्ट पर यहाँ पर आप देख रहे हैं डोकलाम जो भूटान के वेस्टर्न पार्ट में सिचुएटेड है, वहाँ को लेकर डिस्प्यूट है। और यहाँ पर डिस्प्यूट को छोटा मोटा एरिया को लेकर नहीं है, यहाँ पर डिस्प्यूट है two sixty nine square kilometre area को लेकर। तो आप समझिए कि एक बड़ा यहाँ पर डिस्प्यूट है। डिस्प्यूट से रिलेटेड अगर हम बात करते हैं तो आप लोगों को अच्छी तरह याद होगा कि 2017 में यहाँ पर इंडिया और चाइना को लेकर एक डिस्प्यूट देखने को मिला था, जिसे हम डोकलाम डिस्प्यूट के नाम से जानते हैं। बेसिकली हुआ क्या था कि यहाँ पर डोकलाम वाले एरिया में, जैसा कि ऑलरेडी देखिए मैप के थ्रू अगर आप समझे तो ये डोकलाम प्रॉपर तरीके से भूटान में सिचुएटेड है, ना कि इंडिया में सिचुएटेड है। ये पॉइंट हम याद रखेंगे। और यहाँ पर जो बाउंड्री टच कर रही है ये चाइना है, जो तिब्बत है जो एक बार चाइना कहा जाता है वो है, और यह रहा भूटान। तो ऐसे में 2017 में चाइना ने डोकलाम एरिया में यहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन वगैरह या फिर जो सेटलमेंट वगैरह बनाने की शुरुआत की थी, जिसका कंसर्न रेज किया गया था इंडिया की तरफ से। स्टार्टिंग में क्या हुआ कि ये जो मुद्दा निकल के आया ये पहले भूटान और चाइना के बीच में था, बट आफ्टर दैट क्या हुआ कि इंडिया भी इसका एक पार्ट बन गया, क्योंकि इंडिया का कहना था कि यहाँ पर डोकलाम में जो ऑलरेडी उनके बीच में जो बायलेटरल ट्रीटी है 2012 की, यहाँ पर बायलेटरल ट्रीटी है इंडिया, भूटान और चाइना के बीच में कि अगर किसी तरह का कोई कंस्ट्रक्शन यहाँ पर कोई करता है, किसी तरह का कोई काम करता है, तो उसके लिए पहले तीनों ही नेशन का कंसर्न होना जरूरी है। मीन्स तीनों नेशन की सहमति होना जरूरी है यहाँ पर। बट क्या हुआ कि 2017 में चाइना ने डोकलाम में किसी तरह का कोई कंसेंट लिए बिना ही यहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन करना स्टार्ट कर दिया, ब्रिजेस बनाना स्टार्ट कर दिया। तो इस पर इंडिया ने कंसर्न रेज किया था। हुआ क्या था देखिए, यहाँ पर डोकलाम इशू को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा जो डिस्प्यूटेड एरिया है भूटान और चाइना के बीच में ये डोकलाम ही है और इससे खास करके इंडिया बहुत ज़्यादा प्रभावित होने वाला है। तो इसको ज़रा डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिए हुआ क्या था 2017 में कि चाइना ने अपना स्टैंड ये रखा कि भाई ये जो डोकलाम है ये चाइना और भूटान के बॉर्डर पर सिचुएटेड है, ऐसे में इंडिया का इससे कोई लेना देना नहीं है। मीन्स इंडिया को यहाँ पर आगे बढ़कर आने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को अच्छी तरह याद होगा कि 73 डेज तक इंडियन एंड चाइनीज आर्मी यहाँ पर आमने सामने थी, बहुत ज़्यादा मामला निकल कर आया था, बहुत ज़्यादा कैजुअलिटी भी हुई थी, वहाँ पे हम नहीं जाते हैं। बट हुआ क्या था कि चाइना ने कहा कि इनका लेना देना कुछ है नहीं, झूठ मूठ का डिस्प्यूट यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं। इंडिया का स्टैंड क्या था कि जैसा ऑलरेडी हमने 2012 वाला जो बायलेटरल ट्रीटी की बात की, उसके एग्रीमेंट को याद दिलाते हुए इंडिया ने कहा था कि आप यहाँ पर बिना कंसेंट लिए किसी तरह का कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते हैं। बावजूद इसके अगर हम बात करते हैं मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पर क्या था कि चाइना ने यहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन भी कर रखा है और कुछ सेटलमेंट भी बना रखी है। मीन्स यहाँ पर एक पहला मुद्दा क्या हमने देखा, डोकलाम से रिलेटेड डिस्प्यूट है जो कि यहाँ पर वेस्टर्न पार्ट में सिचुएटेड है भूटान के। दूसरे कहाँ कहाँ डिस्प्यूट्स हैं तो उसकी जरा अगर हम बात करते हैं तो सेकंड नंबर पे आता है ये जकारलुंग, आप यहाँ पर मैप में देख सकते हैं, और ये रहा पासमलुंग। ये दोनों के दोनों यहाँ पर नॉर्दर्न एरिया में भूटान का चाइना के साथ बॉर्डर बनता है। यहाँ पर यहाँ पर अगर आप बात करते हैं तो अप्रॉक्स आप समझिए कि 495 स्क्वायर किलोमीटर एरिया का डिस्प्यूट है। मीन्स यहाँ पर भी चाइना अपने अधिकार जमाते रहता है। देखिए चाइना का तो क्या है, कहीं पे भी जाके बोल देता है कि भाई ये हमारे एरिया है, अरुणाचल प्रदेश को भी वो अपना बता देते हैं। तो यहाँ पर भी एक डिस्प्यूट बना हुआ है। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। क्या था कि यहाँ डिस्प्यूट थी एरिया में कंटिन्यू डिस्प्यूट चले आ रहे थे, बहुत पहले से चले आ रहे थे, उसको भी आगे डिस्कस करेंगे। बट आगे क्या बात हुई कि जब 2017 में इंडिया और चाइना का यहाँ पर डिस्प्यूट हो गया डोकलाम को लेकर, जबकि इंडिया का डायरेक्ट अधिकार क्षेत्र में डोकलाम नहीं है, फिर भी इंडिया ने कंसर्न रेज किया था, उसके कारण उसको भी डिस्कस करेंगे। तो उसके बाद क्या हुआ, 2020 में चाइना ने ये जो सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इस पर अपना अधिकार जमाना शुरू कर दिया। अगर मैप के थ्रू आप समझिए तो ये देखिए, ये रहा इंडिया, यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, ये रहा अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर है चाइना और ये रहा भूटान की बाउंड्री। बट यहाँ पर जो सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है पूरी तरह से सिचुएटेड है भूटान में, और यहाँ पर चाइना का कोई लेना देना नहीं है, ना किसी तरह का कोई बॉर्डर टच कर रहा है और ना ही किसी तरह का कोई लेना देना है। फिर भी चाइना ने क्या कहा यूएन में जाकर कि ये जो सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये उसके एरिया में सिचुएटेड है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू चाइना अगर हम बात करते हैं तो पूरा अरुणाचल प्रदेश को क्या बोलते हैं वो, कि वो उनका एरिया है। तो ऐसे में चाइना ने 2020 में यहाँ पर नया इशू स्टार्ट कर दिया कि सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वाला जो एरिया है वो पूरी तरह से चाइना के पार्ट में होना चाहिए, वो चाइना का अधिकार क्षेत्र है वहाँ पर। तो ये सारे डिस्प्यूटेड एरिया हैं, जैसा कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, डोकलाम, ये जकारलुंग, ये पसामलुंग और ये सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से अगर कभी भी एमसीक्यू बनता है तो हम आंसर करने के कंडीशन में होंगे कि ये भूटान में सिचुएटेड है, ये पॉइंट याद रखिएगा, इंडिया में नहीं है ये। तो इसके बाद देखिए ये पूरा का पूरा डिस्प्यूटेड बातें हो गई। अब जरा हम समझते हैं कि ये जो चाइना भूटान डिस्प्यूटेड एरिया है, इसे जो सॉर्ट आउट करने के लिए एमओयू किया जा रहा है वो क्या है और कैसे हमें इम्पैक्ट कर सकता है, उसको जरा समझते हैं। देखिए ऐसा नहीं है कि जो डिस्प्यूट है इसे आज से सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, 1984 से यहाँ पर इसे सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है और अभी तक 24 राउंड की मीटिंग हो चुकी है, मतलब 24 राउंड ऑफ टॉक हो चुका है। और करंट सिनेरियो को अगर हम बात करते हैं तो लास्ट टाइम ये टॉक हुआ था 2016 में। 2016 के बाद से अभी तक कोई फॉर्मल टॉक नहीं हुआ था, बट एमओयू की बातें चली आ रही थी। और फाइनली क्या हम डिस्कस कर रहे हैं कि एमओयू को दोनों ही नेशन आगे बढ़ाने पर जो उनका Three-step Roadmap MOU है उसे बढ़ाने पर, आगे बढ़ाने पर एग्री हो गए हैं। तो ऐसे में क्या है, इन सारे एरिया को सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। बट जो एमओयू की हम बात कर रहे हैं, इनके बीच में ये फॉर्मल क्या बातें हैं अभी तक ना ही भूटान ने और ना ही चाइना ने किसी तरह का कोई पब्लिक नहीं किया है, क्योंकि उनका मानना है कि जब तक वो फाइनलाइज नहीं हो जाता है उसे वो पब्लिक नहीं करने वाले। मीन्स यहाँ पर बातें क्या है वो अभी तक क्लियर नहीं है, एमओयू में क्या क्या होने वाला है। तो इससे जो एमओयू होने वाला है इससे इंडिया बहुत ज़्यादा अफेक्ट होने वाला है, क्योंकि इसलिए इंडिया इस पर नज़र बनाए हुए हैं। ये कैसे है जरा इसको भी एक एक करके हम समझते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जैसे ही इंडिया को ये पता चला कि चाइना और भूटान के बीच में ये टेन टू थर्टीन जनवरी की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर जो एग्रीमेंट साइन करने की बातें आगे बढ़ रही हैं, उसके बाद हमारे नेशन के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं विनय मोहन जी, वो तुरंत ही एटीन ऑफ जनवरी को भूटान पहुँच गए। और भूटान पहुंचने के पीछे कारण क्या था कि बहुत सारे जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं उसमें ये कहा गया कि जो चाइना और भूटान के बीच में एमओयू साइन हो रहा है थ्री स्टेप का, उसमें कुछ बातें ऐसी हैं जो इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न रेज कर रही हैं। देखिए क्या क्या बातें हैं, अकॉर्डिंग टू मीडिया रिपोर्टेड हैं, क्योंकि अभी तक कोई तरह की बातें क्लियर नहीं हो पाई, ना ही भूटान ने इस पर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है, ना ही चाइना ने दिया है। मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं तो इसमें कहा गया है कि चाइना ने भूटान को एक ऑफर दे रखा है कि अगर डोकलाम वाले एरिया पे जो वेस्टर्न पार्ट में यहाँ पे सिचुएटेड है, क्योंकि ऑलरेडी चाइना तो यहाँ पे है ही, अगर डोकलाम वाले एरिया जहाँ पर ये डिस्प्यूट है 69 स्क्वायर किलोमीटर का, अगर वहाँ पर भूटान अपना अधिकार छोड़ देता है तो चाइना जो ये जकारलुंग हो गया, पसामलुंग हो गए, यहाँ पर जो अपने राइट से अधिकार जमाने की बात करता है वो छोड़ देगा। मीन्स एक तरह से समझिए कि एग्रीमेंट हुआ कि आप यहाँ पर छोड़ दो और हम यहाँ पर छोड़ देंगे। तो ऐसे में आप समझिए कि अगर चाइना का यहाँ पर डोकलाम तक अधिकार हो जाता है तो आप समझिए इंडिया के लिए कितना बड़ा मुद्दा है। कैसे मुद्दा है जरा इसको समझते देखिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो डोकलाम है, पहले भी इंडिया ने इसलिए कंसर्न रेज किया ना कि जो डोकलाम है इंडिया से बहुत ज़्यादा दूर नहीं, ये रहा यहाँ पर चिकन नेक जिसकी हम बात करते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट को रेस्ट ऑफ द इंडिया से कनेक्ट करता है। तो ऐसे में आप समझिए कि अगर डोकलाम तक चाइना के एक्सेस हो जाता है कंप्लीटली और यहाँ तक अगर रोड वगैरह बना लेता है, तो ऐसी सिचुएशन में कभी भी अगर इंडिया और चाइना किसी तरह का कोई टेंशन होता है, वॉर होता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल वो क्या करेंगे, ये जो चिकन नेक है यहाँ पर अपना अधिकार जमाने की कोशिश करेंगे, मीन्स उसे कब्जा करने की कोशिश करेंगे। अदर हैंड यहाँ पर ये अरुणाचल प्रदेश से कवर करने की कोशिश करेंगे।
मीन्स पूरे नॉर्थ ईस्टर्न एरिया के लिए जो है ना सिचुएटेड, ये डोकलाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि अगर यहाँ तक एक्सेस उनका हो जाता है तो इंडिया के लिए बहुत बड़ा कंसर्न होने वाला है। तो इसीलिए इंडिया पूरी तरह से इस जो एमओयू है उस पर नज़र बनाए हुए है। और काफ़ी टाइम देखा भी जाता है कि भूटान कभी भी एक इंडिया का अगेंस्ट में नहीं जाता है, क्योंकि बहुत सारे जो बायलैटरल ट्रीटी वगैरह है, मल्टीलेटरल ट्रीटी वगैरह है, वहाँ पर भूटान का इंडिया डायरेक्टली सपोर्ट करता है और इंडिया के सपोर्ट में भी भूटान हमेशा रहता है। तो ऐसे में फिर भी इसलिए ज़रूरी है कि इंडिया पूरी तरह से इस पर नज़र बनाए हुए है। तो होप आपको ये समझ में आ चुका होगा कि जो चाइना एंड भूटान बॉर्डर के बीच में जो इशूज हैं, डिस्प्यूटेड एरिया कौन-कौन से हैं और इस जो एमओयू किया जा रहा है उनसे रिलेटेड, उस पर इंडिया अपनी नज़र क्यों बनाए हुए हैं, क्योंकि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कौन अफेक्ट होने वाला है, ये अफेक्ट होने वाला है, डायरेक्टली इंप्लीकेशन हमारे इंडिया पर ही होने वाला है। अब जैसे कि हमने डिस्कस किया डोकलाम वाली बातें, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बातें हो जाती हैं। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.